नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Divya Astro में। आज के अपने इस वीडियो में मैं आपको करवा चौथ की कहानी सुनाती हूँ। करवा चौथ का व्रत जो होता है वो कार्तिक कृष्ण चतुर्थी को मनाया जाता है और यह व्रत सर्वाधिक स्त्रियों के लिए प्रिय व्रत होता है। इस दिन सौभाग्यवती स्त्रियां अपने पति के स्वास्थ्य, दीर्घायु और मंगल की कामना के लिए इस व्रत को करती हैं। व्रत का पूजन करने के बाद में आपको करवा चौथ की कथा भी अवश्य करनी चाहिए। एक गांव में एक साहूकार के सात बेटे और एक बेटी थी। सेठानी ने सातों बहुएं और बेटी सहित कार्तिक कृष्ण चौथ को करवा चौथ का व्रत किया। उस लड़की के भाई हमेशा अपनी बहन के साथ ही भोजन करते थे। उस दिन भी भाइयों ने बहन को भोजन के लिए बोला तो बहन बोली, भैया आज मेरे करवा चौथ का व्रत है, इसलिए जब चांद उगेगा तभी खाना खाऊंगी। भाइयों ने सोचा कि बहन भूखी रहेगी, इसलिए एक भाई ने दिया जलाया और एक भाई ने चलनी लेकर पहाड़ी पर चढ़ गया। दिया जलाकर चलनी से ढककर कहा कि बहन चांद उग गया है, अर्घ दे ले और खाना खा ले। तब बहन ने भाभियों से आकर कहा कि भाभी चांद देख लो। भाभी बोली कि भाई जी ये तो चांद जो आया है तुम्हारे लिए आया है, तुम ही देखो, हमारा चांद तो थोड़ी देर में दिखेगा। बहन अकेली ही खाना खाने बैठ गई। पहले कौर में ही बाल आया। दूसरा कौर जब खाने लगी तो उसे ससुराल से बुलावा आ गया कि बेटा बहुत बीमार है तो बहू को जल्दी भेजो। माँ ने जैसे ही कपड़े निकालने के लिए बक्सा खोला, तीन बारी, पहली बार में सफ़ेद तो दूसरी बार में काला कपड़ा निकला और तीसरी बार में नीला कपड़ा हाथ में आया। माँ ने एक सोने का सिक्का पल्ले से बांध दिया और कहा कि रास्ते में सबके पैर छूती जाना, जो भी तुझे अमर सुहाग की आशीष देवे उसको ही यह सोने का सिक्का देना और पल्ले से गांठ बांध लेना। रास्ते में सब औरतें आशीष देती गई पर किसी ने भी सुहाग की आशीष नहीं दी। ससुराल के दरवाजे पर पहुंचने पर पल्ले में सोती हुई जेठूती जेठ की लड़की झूल रही थी। उसके पैर छूने लगी तो वह बोली कि सीली हो सपूती हो, सात पूत की माँ हो। यह वाक्य सुनते ही उसने जल्दी से सोने का सिक्का निकालकर उसे दे दिया और पल्ले से गांठ बांध ली। अंदर गई तो देखा कि उसके पति मरा पड़ा था। बहू ने अपने मरे हुए पति को जलाने के लिए ले जाने नहीं दिया और बोली, मेरे लिए एक अलग से झोपड़ी बनवा दो, मैं वहीं पर अपने मरे हुए पति को लेकर रह लूंगी। रोज सासू बची कुची ठंडी बासी रोटी दासी के साथ वहां भेज देती झोपड़ी में और कहती, जा मुर्दा सेवनी को रोटी दे आ। थोड़े दिन बाद माँ की तिलचौत आई और बोली, करवा पिला तू करवा पिला, भाइयों की प्यारी करवा ले, दिन में चांद देखने वाली करवा पिला। जब वह बोली कि हे चौथ माता, मेरा उजड़ा हुआ सुहाग तो आपको ही बनाना पड़ेगा।
मेरे पति को जिंदा करना पड़ेगा। मुझे मेरी गलती का पश्चाताप है, मैं आपसे माफ़ी मांगती हूँ। तब चौथ माता बोली, मेरे से बड़ी वैशाख की वैशाखी चौथ आएगी, वही तुझे अमर सुहाग देगी। इस तरह वैशाखी चौथ आई और उसने कहा कि भादवे की चौथ तुझे सुहाग देगी। तब कुछ महीने बाद भादुड़ी चौथ आई। माता स्वर्ग से उतरी और वही सब बात कहने लगी। तब उसने चौथ माता के पांव पकड़ लिए। चौथ माता बोली कि तेरे ऊपर सबसे बड़ी कार्तिक की करवा चौथ माता है, वही नाराज हुई है। यदि तूने उसके पैर छोड़ दिए तो फिर कोई भी तेरे पति को जिंदा नहीं कर सकता है। कार्तिक का महीना आया, स्वर्ग से चौथ माता उतरी। चौथ माता आई और गुस्से से बोली, भाइयों की बहन करवा ले, दिन में चांद उगाने करवा ले, व्रत बांधनी करवा ले। साहूकार की बेटी ने चौथ माता के पैर पकड़ लिए और जोर जोर से विलाप करने लगी कि हे चौथ माता, मैं ना समझती, मुझसे बहुत बड़ी गलती हुई, मुझे इतना बड़ा दंड मत दो। तब चौथ माता बोली, मेरे पैर क्यों पकड़ कर बैठी है? तब वह बोली, मेरी बिगड़ी आपको ही बनानी पड़ेगी, मुझे सुहाग वापस देना ही पड़ेगा, क्योंकि आप सब जग की माता हैं और सबकी इच्छा पूरी करने वाली है। तब चौथ माता खुश हुई और उसे अमर सुहाग का आशीर्वाद दिया। इतने में उसका पति बैठा हो गया और बोलने लगा, मुझे बहुत नींद आ गई थी। वह बोली, मुझे तो बारह महीने हो गए, मुझे तो चौथ माता ने सुहाग दिया है। तब पति बोला कि चौथ माता का विधि विधान से उजमन करूं। उधर ननद रोटी देने आई तो उसने दो जने के बोलने की आवाज़ सुनी तो उसने अपनी माँ को जाकर बोला कि भाभी तो पता नहीं किससे बातें कर रही है। तब सासू ने जाकर देखा कि बहू और बेटा दोनों जीम रहे हैं और चौपड़ पासा खेल रहे हैं। देखकर वह बहुत खुश हुई और पूछने लगी, यह कैसे हुआ? बहू बोली, यह सब मुझे मेरी चौथ माता ने दिया है। और सासू जी के पैर छूने लगी। सासू ने अमर सुहाग की आशीष दी। दूर खड़े हुए पति पत्नी का गठबंधन जुड़ गया और सब चौथ माता का चमत्कार मांगने मानने लगे। चौथ माता का व्रत पुरुष की पत्नी, बेटे की माँ सभी को करना चाहिए। कुल तेरह चौथ करनी चाहिए। तो हे चौथ माता, जैसे साहूकार की बेटे को आपने अमर सुहाग दिया, वैसे ही सभी को देना। कहने सुनने वाले को, हुंकारा बढ़ने वाले को, सभी को अमर सुहाग देना। बोलो मंगल करनी दुख हरनी चौथ माता की जय हो। तो यदि आज का मेरा यह वीडियो, यह कथा आपको पसंद आई हो तो करवा चौथ माता के लिए एक लाइक इस वीडियो पर ज़रूर दीजिएगा। धन्यवाद।